ऑस्ट्रेलिया के पूर्व कोच डेरेन लेहमन का ट्विटर अकाउंट हैक कर लिया गया है और hackers लगातार नाम और डिस्प्ले पिक्चर बदलने के बाद हैंडल से अपमानजनक संदेश पोस्ट कर रहे हैं। डेरेन लेहमन फिलहाल BBL में ब्रिसबेन हीट की coaching में व्यस्त हैं। लेहमैन फिलहाल BBL में ब्रिसबेन हीट की coaching में व्यस्त हैं। 2018 में लेहमन ने केपटाउन टेस्ट में गेंद से छेड़छाड़ के मामले में ऑस्ट्रेलिया के coach के पद से इस्तीफा दे दिया था। लेहमन दूसरी हाई प्रोफाइल ऑस्ट्रेलियाई खेल हस्ती हैं, जिनका अकाउंट हैक किया गया है। इससे पहले शेन वॉटसन का इंस्टाग्राम अकाउंट हैक कर लिया गया था। हैकर ने 340 000 फॉलोअर्स को ईरान विरोधी संदेशों और प्रचार को बढ़ावा देने के लिए लेहमन के अकाउंट का उपयोग किया है। वे एशियाई नेशन की पीड़ा से संबंधित इमेजेस और यूट्यूब क्लिप के साथ देश के बारे में कई स्पष्ट ट्वीट भेजें।